Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear students, this is Sayyid Muzammil sir speaking, Assistant Teacher of AL MAHMOOD INTERNATIONAL HIGH SCHOOL Akola. How are you? I hope you are very well. So प्यारे बच्चों, आज हम उर्दू मजमून में आपको सबक नंबर सात जुगनू ये नज़म के नए अल्फाज जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, नन्हा, जुगनू, जगमग, सहन, दर, रोशन, अफशां, तारा, ताली, निराली। ये जो नए अल्फाज हैं आप इसे ध्यान में रखें और हम आपको चंद अल्फाज के मानी लिखाने वाले हैं और इंग्लिश में, ठीक है। तो सभी कंपलसरी नहीं है, जो अहम है वही लिखाने वाले हैं। आप स्क्रीन पर देखकर आप अपनी नोटबुक में इसे लिख लें और पढ़ पढ़ कर लिखें। चलिए सबसे पहले हम लिखा रहे हैं, सभी नहीं लिखा रहे हैं, जो अहम है इम्पोर्टेंट है वही लिखा रहे हैं। आप गौर से देखें और सुनें। और जब आप अल्फाज के मानी लिख रहे हैं यानी वर्ड्स मीनिंग, तो आप पहले एक कॉलम में ये सारे वर्ड लिखें और दूसरे कॉलम में जिनके हम मीनिंग बता रहे हैं वो लिखें। तो सबसे पहले हम बता रहे हैं सहन, क्योंकि नन्हा, जुगनू, जगमग ये परिंदे के बारे में बयान किया गया है, इसके हम मीनिंग नहीं लिखा रहे हैं। जो अहम है, इम्पोर्टेंट है, जैसा कि एक सहन ये वर्ड आया है, जैसे एक लफ्ज़ है सहन, स्वाद है नून। अब इसकी मीनिंग क्या है वो आप देख लीजिए यहाँ पर कि कोर्ट यार्ड, कोर्ट यार्ड कहते हैं इसे सहन को। तो स्पेलिंग हम लिख के दिखा रहे हैं, C okay O U okay R T, T के बाद Y A R D, okay one minute, once again, C O U R T Y A R and ये D, court yard. Okay, court yard को कहते हैं सहन। स्पेलिंग रिपीट कर रहे हैं, C O U R T Y A R D, court yard meaning इसका है सहन का, ठीक है। अगर आप के पास टेक्स्ट बुक्स है तो वहाँ भी आप उर्दू में देख कर लिख सकते हैं और इंग्लिश में हम जो आपको पढ़कर सुनाए हैं और ये स्क्रीन पर आप देखकर आसानी से लिख सकते हैं। नेक्स्ट है दर। दर किसे कहते हैं तो उसे भी बताते हैं, spelling D U R डर, ओके, डर, ओके। इसका प्रोनाउंसिएशन जो रहेगा डर, ओके, डर। उर्दू में दर, दाल रे ज़बर दर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट लिखा रहे हैं रोशन, ठीक है, रोशन, रोशन यानी उजाला, यानी रे वाव शीन, ठीक है, रोशन। अब रोशन के मीनिंग क्या होते हैं? कॉमन हम इंग्लिश में बार बार सुनते आते हैं तो उससे हम ब्राइट कहते हैं, ठीक है, ब्राइट, ओके, ब्राइट मीन्स रोशन। जब आप लिख रहे हो तो आप स्क्रीन को पॉज करके रोक लें और कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है, यानी आप लिख सकते हैं ब्राइट यानी रोशन, इसके मीनिंग, ठीक है बेटे, रोशन की मीनिंग है ब्राइट। उसके बाद है अफशा। अफशा, अफशा के अफशा किसे कहते हैं? तो ऑफ अफशान, ये देखिए ऑफ शान, अफशन, ओके, उर्दू में अफशा नून गुन्ना अफशा, और इंग्लिश में अफशा, A F S H A N, Afshan, okay, Afshan, okay, English में अफशान कहेंगे। नाउ नेक्स्ट है आ, तारा, ते अलीफ रे अलीफ, ते अलीफ रे अलीफ, चार हुर्फी तारा, तारा कहते हैं टोरा, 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 ओके, तारा एंड टोरा, ओके, इंग्लिश में भी तारा कहते हैं, लेकिन उसका प्रोनाउंसिएशन थोड़ा इस तरीके से आ, कहेंगे जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, तारा, ओके। पहला first letter T A R A, Tara, okay, Urdu में तारा। नाउ नेक्स्ट ताली, ओके, जो आप ताली बजाते हो उसे इंग्लिश में क्या कहते हैं? Clap, C A C L A P, clap, clap, pronunciation clap, okay. तो यहाँ पर बच्चों आज की इस वीडियो में मैंने आपको चंद हुरूफ के मानी लिखाया हूँ कि स्क्रीन के मदद से आप उसे देखें और समझें, आवाज़ पर कंसंट्रेट करें, यानी सभी इम्पोर्टेंट नहीं है, जो अहम थे, जो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, जैसे हम रोज़ाना इस्तेमाल भी करते हैं, सहन, दर, रोशन, अफशां, तारा, ताली। तो टोटल मैंने आपको सिक्स वर्ड्स के सिक्स मीनिंग लिखाया हूँ इंग्लिश के, ये आपको एग्ज़ाम में भी पूछे जा सकते हैं। तो कोशिश ये कीजिएगा कि सबक नंबर सात आपका जो जुगनू लेसन है, पहले आप जुगनू लेसन लिखें, उसके बाद अल्फाज मानी जिस तरीके से मैंने आपको बताया हूँ स्क्रीन पर वो देखें, ठीक है। आप इसकी मश्क कीजिए, अपना ख्याल रखिए। अगली वीडियो में जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।